जय हिंद साथियों, कैसे हो आप सब दोस्तों? मैं स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Expert Knowledge. गाइस बात करने वाले हैं Army Ordnance Corps के बारे में। Total post 818, DV letter and joining. Sir मेरा डीवी लेटर नहीं आया है, सर कब होगा हमारा आगे का प्रोसेस, सर प्लीज बता दीजिए। बहुत सारा डाउट था आप सबके मन में, तो गाइस आपके लिए फाइनली वीडियो दोस्तों आ चुकी है। आपको भाई वीडियो को पूरा देखना है, वीडियो को स्किप दोस्तों बिल्कुल मत कीजिएगा। अगर आप वीडियो को स्किप करते हो आपसे इंपॉर्टेंट जानकारी भी मिस हो सकती है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं Army Ordnance Corps में डीवी लेटर किन अभ्यर्थियों के आ गए हैं, किन के नहीं आए हैं। गाइस देखिए, अगर हम बात करें डीवी लेटर के रिगार्डिंग, आपका दोस्तों तकरीबन पोस्ट का डीवी लेटर आ गया है। और गाइस किस पोस्ट का यहाँ पे किस ट्रेड का डीवी लेटर नहीं आया गाइस, वो आपकी बची है एलडीसी क्लर्क वाली ट्रेड, जिनका दोस्तों डीवी लेटर अभी तक नहीं आया है। रिजल्ट को आए चार महीने हो चुके हैं कम से कम, ठीक है। और I think tradesman mate का रिजल्ट जो गाइस आया था ट्वेंटी सिक्स को आया था, ट्वेंटी सिक्स नवंबर को, और ट्वेंटी सेवन को दोस्तों आया था एलडीसी क्लर्क का। अगर हम दोस्तों बात करें ट्रेड्समैन मेट के बारे में, नब्बे अभ्यर्थियों के डीवी लेटर, अस्सी से नब्बे अभ्यर्थियों के डीवी लेटर छोड़ दिए गए हैं, अभी उनका डीवी हो चुका है। और गाइस डीवी होने के बाद अभी उनका पुलिस वेरिफिकेशन चल रहा है AOC की तरफ से, ठीक है। लेकिन दोस्तों ट्रेड्समैन मेट में अभी तक किसी की ज्वाइनिंग नहीं हुई है। और गाइस बाकी जो आपकी जो ट्रेड बच गई एलडीसी के अलावा भाई, उन सबके डीवी लेटर छोड़ दिए गए, लेकिन सबके डीवी लेटर नहीं आए हैं और सबकी ज्वाइनिंग नहीं हुई है। लेकिन मेन मुद्दा भाई यही है कि सर हमारी ज्वाइनिंग कब होगी, सर हमारा डीवी लेटर कब आएगा। तो गाइस देखिए भाई, अगर हम बात करें डीवी लेटर के रिगार्डिंग दोस्तों, जब तक दोस्तों आप कुछ एक्शन नहीं लेंगे गाइस, हमारा डीवी लेटर अभी तक बिल्कुल भी नहीं आने वाला भाई। जब तक आप एक्शन नहीं लोगे भाई, आप कुछ नहीं करोगे गाइस, आपका डीवी लेटर दोस्तों इस प्रकार से लेट होता रहेगा। लेकिन दोस्तों जिस दिन आपने भाई एक्शन ले लिया, आपका भाई डीवी लेटर गाइस उसी हफ्ते में आ जाएगा भाई। आपकी ज्वाइनिंग एक ही महीने के अंदर आपकी ज्वाइनिंग भी हो जाएगी, ठीक है। आप गाइस किसी भी ट्रेड से बिलोंग करते हो, आपकी भाई आप, आप फायरमैन हो, आप एलडीसी हो, आप भाई ट्रेड्समैन मेट हो, या फिर आप सफाई कर्मचारी पोस्ट से बिलोंग करते हो, आप गाइस किसी भी पोस्ट के अभ्यर्थी हो, पोस्ट यहाँ पे भाई मैटर नहीं करती है। बात ये गाइस यहाँ पे कि आप भाई एक्शन लेते हो नहीं लेते, फिर आप ऐसे ही वेट करते रहोगे जिंदगी भर अपनी ज्वाइनिंग का और डीवी लेटर का, ठीक है। तो गाइज इसी बात को देखते हुए भाई हम कुछ अभ्यर्थियों ने मुहिम चलाई है दोस्तों। हम गाइज सात अप्रैल को दिल्ली जा रहे हैं। क्या सुना गाइज आपने? सात अप्रैल को दोस्तों आप सबको दिल्ली पहुंचना है। जो भी चाहते हैं कि सर हमारा डीवी लेटर बहुत जल्दी आए, सर हमारी ज्वाइनिंग जल्दी होए, तो वही भाई बंधु सात अप्रैल को दिल्ली पहुंचे। आप गाइज कैसे बिलोंग करते हो वो मैटर नहीं करता है, आप दिल्ली से हो, हरियाणा से हो, पंजाब से हो, गाइज वो मैटर नहीं करता है दोस्तों। बस हमें अपनी ज्वाइनिंग से मतलब है, डीवी लेटर से मतलब है। अब आप कई अभ्यर्थी सोचते हैं कि नहीं सर मैं नहीं आऊंगा तो सर क्या हो जाएगा, सर आप बहुत सारे अभ्यर्थी होंगे, सर बहुत जा रहे होंगे, वो सर हमें जानकारी दे देंगे। देखिए गाइज कोई किसी के लिए नहीं जाता दोस्तों, सब अपने लिए जाते हैं। पहली बात तो ये कहते हैं दोस्तों कि एकता में बल होता है भाई, आपको वहां पे एकता दिखानी है। जो भाई चाहता कि हाँ सर मुझे ज्वाइनिंग लेनी है, सर मुझे सर डीवी का बहुत इंतजार है, सर मैं सर थक चुका हूँ इंतजार करते करते, तो भाई वो भाई पक्का आएगा, मुझे कंफर्म है इस बात के लिए, तो मुझे उनको ज्यादा बोलने की भी जरूरत नहीं है। तो गाइज आपको क्या करना है दोस्तों, आपको भाई दिल्ली पहुंचना है। किस एड्रेस पे पहुंचना है गाइज ध्यान दीजिएगा।
तो गाइज यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे तो गाइज आप देख पा रहे हो यहाँ पे integrated headquarter of ministry of defence army west block three sector five Ramakrishnapuram new Delhi Delhi one one zero zero six six. आपको दोस्तों इस एड्रेस के ऊपर पहुंचना है दोस्तों सात अप्रैल को, ठीक है। सात अप्रैल को भाई आपको पहुंचना है इस एड्रेस के ऊपर। आप गाइज इस एड्रेस का भाई ऐसे से ले लीजिए, मतलब स्क्रीनशॉट गाइज ले लीजिएगा। और गाइज अगर हम बात करें रिपोर्टिंग टाइम दोस्तों आठ ए एम तक गाइज आपको वहां पे पहुंच जाना है, आठ साढ़े आठ बजे तक आपको दोस्तों आराम से आ जाना है। हम सबको दोस्तों यहाँ पे गाइज पहुंच के रिस्पेक्टफुली गाइज बात करनी है भाई, आपके डीवी लेटर आखिर क्यों नहीं आ रहे हैं, किस वजह से नहीं आ रहे हैं, आपके एनएससी एक्सपायर है फिर रिन्यू हुई या फिर नहीं हुई है, आपको भाई टोटल जानकारी यहीं से मिलेगी। लेकिन लेकिन दोस्तों बात ये आती है कि सर जानकारी कैसे मिलेगी हमें। भाई देखिए यहाँ पे गाइज पच्चीस मार्च को दोस्तों कुछ अभ्यर्थी वहां पे गए थे, लेकिन गाइस सोचने वाली बात बस ये थी कि वहां पे अभ्यर्थी बहुत कम गए थे, दो से तीन अभ्यर्थी वहां पे पहुंचे थे। गाइस इस टॉपिक को लेके कि सर हमारी ज्वाइनिंग डीवी लेटर सर नहीं आए हैं, वो कब तक आएंगे। तो गाइस जो बाहर ऑफिसर्स होते हैं यहाँ पे अपने हेडक्वार्टर में AOC वाले में दिल्ली में, तो भाई उन्होंने साफ साफ बोला है कि जब तक ज्यादा अभ्यर्थी नहीं आएंगे, पूछेंगे नहीं, अपनी प्रॉब्लम को यहाँ वहाँ पे बताएंगे नहीं गाइस, तब तक दोस्तों आपका जो ये डीवी प्रोसेस है लेट ही होने वाला है भाई। इसके कोई चांसेस नहीं है कि कब आएगा कब नहीं आएगा। तो गाइज अगर आप सब इकट्ठे होके भाई दिल्ली इस एड्रेस पे पहुंचते हो भाई सात अप्रैल को, भाई अपनी जो ज्वाइनिंग है दोस्तों एक ही महीने के अंदर भी हो सकती है, ठीक है। गाइज ध्यान दीजिएगा दोस्तों, कई अभ्यर्थियों ने भाई पहले जो भर्ती गई है दोस्तों AOC में, भाई उन्होंने भाई यही कदम उठाया था दोस्तों, उनकी जो ज्वाइनिंग थी एक ही महीने के अंदर हो गई थी गाइज, पंद्रह दिन में उनके डीवी लेटर आ गए थे। तो गाइज अब भाई फैसला आपके ऊपर है दोस्तों, आपको डीवी लेटर या फिर ज्वाइनिंग चाहिए फिर नहीं चाहिए। मैं आपको गाइज ज्यादा नहीं बोलूंगा, आपको भाई सात अप्रैल को इस एड्रेस के ऊपर पहुंचना है। और भाई देखिए वहाँ पे गाइज आपको मास्क लेके आना है अपना, ठीक है, और भाई आपको सैनिटाइजर की एक बोतल लेके आनी है। दो चीज गाइज आपके पास पक्की होनी चाहिए। और कई भाई बंधु सोचेंगे कि सर हमें कहाँ पे आना, सर एड्रेस सर हमें पता नहीं है सर ये। तो गाइज देखिए भाई जो आप ये हेल्पलाइन नंबर देख रहे हो यहाँ पे, हेल्पलाइन नंबर गाइज मैंने दिए हैं यहाँ पे गाइज, यहाँ पे तीन नंबर है आपके। आप दोस्तों इन तीन नंबर में से किसी भी कॉन्टेक्ट करके आप पूछ सकते हो कि सर हमें कहाँ पे आना है। अगर आपको दोस्तों मेरी बात समझ में नहीं आ रही हो या फिर दोस्तों आपके सोच रहे कि सर इंग्लिश में बोलिए, भाई इंग्लिश में मुझे बोलना इतना अच्छे से आता नहीं है, आप द-, आप भाई इस नंबर पे कॉल करके आप पूछ सकते हो कि सर हमें कहाँ पे आना है सर दिल्ली में। तो गाइज आपको पूरी जानकारी दे दी जाएगी। आपको भाई इस नंबर पे कॉल करके इन नंबर्स पे आपको पूछ लेना है। ये गाइज आपका एड्रेस है, ठीक है। और गाइज देखिए कई भाई बंधु ऐसे हैं बहानेबाज भी होते हैं कि सर मैं तो नहीं आऊंगा, सर मैं और अभ्यर्थी जा रहे हैं सर वो हमें जानकारी दे देंगे। देखिए भाई कोई किसी के लिए नहीं जाता गाइज, सब अपने लिए जाते हैं। तो भाई ऐसा ना करे दोस्तों, एकता में बल होता है भाई, वहां पे हमें एकता दिखानी है। पहली बात तो दोस्तों ये भाई अगर जितने कम अभ्यर्थी होंगे भाई उतना हमारा लॉस है दोस्तों, उतना ही भाई हमारा जो प्रोसेस है वो बहुत लेट होएगा। और गाइस जितने अभ्यर्थी ज्यादा होंगे दोस्तों वहां पे दिखेंगे कि हाँ यार बहुत सारे अभ्यर्थी बेच-, बेचारे परेशान हैं, आ रखे हैं, तो गाइस हमारा जो डीवी लेटर ज्वाइनिंग गाइस एक ही महीने के अंतर्गत हो सकती है। तो भाई आपके ऊपर डिपेंडेड है आप कितने अभ्यर्थी वहां पे पहुंचते हो कितने नहीं पहुंचते हो। तो गाइस मैं आपसे उम्मीद करूंगा दोस्तों आप सब लोग वहां पे जरूर आइएगा। और जो भाई बंधु आने वाले हैं सब दोस्तों इस इन नंबर पे कॉल करके बता दे कि सर मैं आने वाला हूँ।
और गाइस देखिए भाई साथ में आपको दोस्तों अपने रिजल्ट की फोटोकॉपी जरूर लेके आनी है गाइस, अपनी जो भर्ती थी भाई उसकी फोटोकॉपी आपको जरूर लेके आनी है, ठीक है। मैं भाई आपको एक बार दिखा देता हूँ, आपको मैं ज्यादा कंफ्यूज नहीं करूंगा। गाइस जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे दोस्तों AOC requirement post LDC clerk, जो गाइस आपका रिजल्ट है भाई आपको इसकी फोटोकॉपी जरूर लेके आनी है। आपका भाई जिस पेज में रिजल्ट आया है, जिस आपका रोल नंबर जहाँ पे है भाई, आपको ये फोटोकॉपी जरूर लेके आनी है, ताकि दोस्तों कोई आपसे पूछे कि आपका सिलेक्शन सच में हुआ है फिर नहीं हुआ, दोस्तों आप उसको बता सको। तो दोस्तों आपको अपने रिजल्ट्स की फोटोकॉपी जरूर लेके आनी है। आप दोस्तों किसी भी ट्रेड से हो, आपको एक फोटोकॉपी जरूर लेके आनी है जहाँ पे आपका रोल नंबर दिया गया है, ताकि दोस्तों आप वहाँ पे बता सको कि सर हम बहुत परेशान है, सर हमारा रिजल्ट फाइनल रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है, लेकिन सर हमारे डीवी लेटर ज्वाइनिंग अभी तक नहीं आई है, ठीक है। तो गाइज आपको एक फोटोकॉपी जरूर लेके आनी है। दोस्तों देखिए जो भाई बंधु बोलते हैं कि सर मेरे जाने सर क्या हो जाएगा, सर मैं तो नहीं जाऊंगा और सर आप सब जा रहे हो तो मुझे जानकारी मिल जाएगी। तो गाइज देखिए भाई जो भाई बंधु अपना रोल नंबर लेके आएंगे साथ में आपके भाई रिजल्ट का जो फोटोकॉपी लेके आएंगे, तो भाई क्या गाइज कुछ भी हो सकता है वहां पे भाई आपके जो रोल नंबर्स को वहां पे भाई लिख के गाइज क्या पता दोस्तों आपके डीवी लेटर सबसे पहले छोड़ दिए जाएं, तो भाई ये भी हो सकता है। तो गाइज इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ आपको भाई रिजल्ट की एक फोटोकॉपी जरूर लेके आनी है आप सबको। तो गाइज ध्यान दीजिएगा, जो भाई एड्रेस है मैंने बता दिया गाइज आपको, integrated headquarter of ministry of defence army west block three sector five Ramakrishnapuram new Delhi ग्यारह जीरो जीरो छह छह, ठीक है। आपको भाई इसी एड्रेस के ऊपर पहुंचना है, सात अप्रैल को भाई जरूर आना है दोस्तों आपको। तो guys thank you so much. मैं उम्मीद करूंगा दोस्तों आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको दोस्तों हमारा वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को लाइक करना तो बनता है, तो भाई क्या करें दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।